हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो कर्मचारियों और पेंशन्स के लिए 31 परसेंट महँगाई भत्ते और 18 महीने का जो एरियर्स है उस पर मैं बहुत ही बड़ी एक बड़ी अपडेट देने वाला हूं, क्योंकि कर्मचारियों और पेंशनर्स जो है बहुत दिनों से 31 परसेंट महंगाई भत्ते के अनाउंसमेंट का जो है वेट कर रहे थे, लेकिन फाइनली आज दशहरा का दिन हो गया है, लेकिन अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट गवर्नमेंट की तरफ से नहीं की गई है। तो बड़ी अपडेट मैं देने वाला हूँ, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ये वीडियो सभी कर्मचारियों और पेंशन्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक, और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को जरूर हिट करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को कंटिन्यू आगे भी वॉच कर पाएंगे। बेसिकली आप सभी को पता है कि कर्मचारियों और पेंशन्स के लिए सर जुलाई 2021 से 31% महंगाई भत्ते को सर को प्रोवाइड कराया जाना था, लेकिन हर साल की तरह उसे जो है सितंबर या अक्टूबर मंथ में जो है उसको वो अनाउंसमेंट की जाती है, बाकी मंथ्स का उसमें एरियर सरकार प्रोवाइड करती है। लेकिन आज दशहरा का दिन हो गया है, दशहरे के दिन तक जो है गवर्नमेंट ने अभी तक इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की है। तो कर्मचारियों और पेंशन बहुत ज़्यादा इसमें एंजाइटी फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा चिंता में कि अब जो है इकतीस परसेंट महंगाई भत्ते का जो है भुगतान कब होगा या इकतीस परसेंट महंगाई भत्ता उनको कब से मिलेगा या उसकी अनाउंसमेंट कब होगी। तो आपको घबराने वाली कोई भी बात नहीं है, आपको 31% महंगाई भत्ता जुलाई 2021 से ही मिलेगा और बाकी एरियर भी ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा, एरियर भी आपको मिलेगा, इसलिए बिल्कुल भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आगे आने वाले दिनों में यानी फेस्टिवल सीज़न में ही, अभी फेस्टिवल सीज़न ख़त्म नहीं हुआ है, अभी फेस्टिवल सीज़न सिर्फ और सिर्फ स्टार्ट हुआ है, तो आगे आने वाले दिनों में यानी दिवाली से पहले या बोल सकते हैं कि आगे आने वाले जो पंद्रह से बीस अक्टूबर के बीच का जो टाइम होगा, यानी कल से जो मंडे ट्यूसडे से जो स्टार्ट होगा, उसमें आने वाले दिनों में कभी भी आपको ऑफिशियल अनाउंसमेंट इसके रिगार्डिंग देखने को मिलेगी। और बात इसलिए आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। कर्मचारियों और पेंशनर्स को DA और डीआर पूरा पूरा प्रोवाइड कराया जाएगा आगे, क्योंकि हमेशा ऐसा यूजुअली होता रहा है कि प्रोवाइड उनको कराया ही जाता है, क्योंकि अगर इससे पहले जब फ्रीज हुआ था तो गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन उनको दिया था अप्रैल 2020 में, उसके बाद जुलाई 2021 से अनफ्रीज हो गया था, जैसे ही आपको 28% मिल रहा है, लेकिन इकतीस परसेंट की घोषणा अब जो है आगे आने वाले दिनों में की जाएगी, इसलिए आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। अब बात करते हैं कि अठारह महीने के DA एरियर्स की, तो DA एरियर्स की जो है उससे कंटिन्यू जो है बात आगे हो रही है, यानी कि पहले खबरें आई थी मीडिया में कि सरकार से यूनियंस और फेडरेशन कंटिन्यू से टच में जो इक्कीस अठारह महीने के DA एरियर्स है उससे रिलेटेड भी कोई ना कोई आगे अपडेट आई वो भी हम आपको जरूर देंगे, इसलिए वीडियो जरूर लाइक करिएगा, शेयर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.